पस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं अच्छी टिपस YouTube चैनल आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे सीडी के नीचे क्या बनाना चाहिए सीडी के नीचे टॉयलेट बनाना चाहिए या नहीं सीडी के नीचे क्या बना सकते है क्या नहीं बना सकते है जैसे पूजा घर बाथरूम अगर घर बना रहे हैं लेकिन सीडी कहा बनाए इस बात को लेकर किसी निर्णे पर नहीं पहुच रहे हैं तो आपको इस आर्टिकल के मात्ध्यम से आपको इस दुबिधा से बाहर निकलने में मदद करेगी वास्तु शास्त्र के अनुसार घर बनाते समय यह सवाल सामने जरूर आता है कि घर का सीड़ी कहा बनाए अगर आपके साथ भी इस समस्या का हल खोज रहे तो आपको बता दू की घर बनाते समय वास्तू का ध्यान जरूर रखे आई जानते हैं घर में सीडी कहा बनाने से वास्तू के अनुसार क्या परिशानी होती है पूर्व दिशा में अगर सीडी होगी तो घर के सदस्यों के सेहत खराब ही रहेगी उत्तर पूर्व दिशा में सीडियों के बने होने से आर्थिक संकट बना रहता है घर के ब्राहमन स्थान में बना सीडी खतरनाक परणाम देती है वास्तु के अनुसार सीडी की दिशा अगर आप चाहते है कि सीडी के नीचे कुछ बनाकर उसका उपयोग करे और आपके घर के वास्तु पर कोई पर प्रभाव न पड़े तो सीडी के नीचे वास्तु के अनुसार सिर्फ स्टोर रूम ही बनाया जा सकता है इसके आवला कुछ भी बनाए जाना सही नहीं और शुब भी नहीं माना जाता है अगर नहीं भी बॉक्स न रखे नहीं तिजोरी बनवाए जल से जुड़ी कोई चीज या एक्वेरियम भी न रखे कबाड और जूते चपल नहीं रखना चाहिए अगर आप जूते चपल रखते हैं तो घर के मुख्य के लिए परिशानी बढ़ेंगी सीडी के नीचे क्या होना चाहिए अ आपको वस्तु के अनुसार गलत कर रहे होते हैं सीडियों के लिए सिर्फ और सिर्फ स्टोर रूम बनाया जा सकता है सीडियों है घर में सीड़ी कहा बनाए वास्तू के अनुसार घर में दक्षिन पश्चिन दिशा सीड़ी बनाए जाना शुब माना गया है इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों कृप्या वीडियो को एक छोटा सा लाइक करें और हमारे चैनल को स सब्सक्राइब करें